आज मैं जोशीमठ से औली जाने वाले रोपवे के video आपसे शेयर करूंगी, जिसे अब बंद कर दिया गया है। ये रोपवे एशिया की दूसरी सबसे लंबी और ऊंची रोपवे है। एशिया की सबसे ऊंची और लंबी रोपवे कौन सी है, यह जानने के लिए थोड़ा इंतज़ार कीजिए। हाय, मैं rashmi devarshi, मेरे फूड एंड ट्रैवल चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उत्तराखंड के जोशीमठ शहर का नाम तो आपने सुना ही होगा, इसे ज्योतिर्मठ नाम से भी जाना जाता है। यह आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार पीठों में से एक है। जोशीमठ बद्रीनाथ, फूलों की घाटी और हेमकुंड साहिब जाने वाले यात्रियों के पड़ाव की तरह काम करता है और यहीं से ओली का रास्ता जाता है। ओली विंटर स्पोर्ट्स और पैराग्लाइडिंग के लिए प्रसिद्ध है।
यह है विंटर का जो है ना, जो लोग यहाँ पर स्कीइंग करते हैं, जो ट्रेनिंग देते हैं 7 डेज 14 डेज के हमारे, वो स्की लिफ्ट है। आप स्की करते हुए नीचे जाएंगे, ऊपर कैसे आएंगे?
हम्म।
इक्विपमेंट खोलना पड़ेगा, उसमें एक स्प्रिंग रॉड मिलेगी आपको, उसको कैच करेंगे।
हाँ, अच्छा।
जैसे आप स्की करते हुए नीचे गए, वो स्की करते हुए वो लिफ्ट ऊपर ले आएंगे।
अच्छा।
जोशीमठ से औली जाने के लिए जिस रोपवे का इस्तेमाल लंबे समय से होता आया था, उसके पहले पिलर के पास दरार आ जाने के कारण इसे बंद कर दिया गया है। आज मैं जोशीमठ से औली जाने वाले रोपवे के video आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस रोपवे की कुल लंबाई 4.15 किलोमीटर है। इसके रास्ते में 10 स्टील के पिलर बनाए गए हैं। रोपवे में 2 Cable car या गोंडोला है। इसके वजन ढोने की क्षमता 1950 kg है। इस पर एक बार में एक ऑपरेटर और अधिकतम 25 यात्री ही ले जा सकते हैं। एक यात्री के साथ सिर्फ 10 किलो वजन ले जाना ही अनुमत है। यात्रियों को यह यात्रा खड़े होकर ही करनी होती है।
यह है आर्टिफिशियल लेक बना रखा है हमने, जो नेशनल इंटरनेशनल गेम हो रहे हैं, स्नो मेल्ट हो गई या पैचेज में आ गई, वो आर्टिफिशियल स्नो इसी पानी से बनाएंगे।
हाँ। अच्छा। ओके।
अगर आप लोग स्टर्लिंग और महिंद्रा के अगर मेंबर है, उनका रिजॉर्ट ही बना हुआ
अच्छा, ये वाला।
ये वाला है। जब देख लीजिए आप लोग नंदा देवी देख लीजिए, सेंटर में व्हाइट नजर आ रही है। पेंटिंग के माध्यम से हमने आप लोगों को दिखा रखा है बद्रीनाथ का temple, Kedarnath, state flower Brahma Kamal, state bird monal.
हाँ, इधर।
आप लोगों के यहाँ मोर होता है, हमारे यहाँ मोनाल होता है।
हाँ। हाँ।
ये वाला है स्टेट बर्ड हमारा। ये देखो, ये चल दिया हमारा दूसरा रूप है। देखो, आपको स्विट्जरलैंड ऑस्ट्रिया जाने की जरूरत नहीं है, आप फरवरी टू मार्च यहाँ पर आइए।
हाँ, ये
देखिए हमारे पास अभी हमारे पास बहुत सारे सिस्टम है, जो हमारे पास स्नो मीटर है, स्नो स्कूटर है, वो सब चलेगा।
आए ना। हाँ। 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 हाँ, ये चल रहे हैं ना।
आप कह रहे थे आ जाओ, आप पूछ रहे थे ना, आपने क्वेश्चन किया था बद्रीनाथ वाली रोड। आप इधर उधर को देखो, आपको बद्रीनाथ की रोड दिखाता हूँ। आप इधर आ जाओ, इधर को आ जाओ, आप थोड़ा आप उधर बैलेंस देखो नीचे डाउन में दोनों पहाड़ के अंदर देखो वो रोड है, ये है देखो। हाँ, ये रोड जो है बद्रीनाथ के लिए और हेमकुंड के लिए ये रोड जा रही है।
और ये हाथी पहाड़ है।
ये हाथी पहाड़ी है। हमारा हाथी बहुत शांत हाथी है। एक तो वो घास नहीं खाता, सिर्फ पानी पीता है, और गुस्सा आता है तो लैंडस्लाइड कर देता है। देखो देखो देखो, सब एक तरफ में, सब एक तरफ में, बैलेंस बैलेंस भी है।
बैलेंस बैलेंस।
ये भी हेलीकॉप्टर चौपर ही है, तार से जुड़ा हुआ है।
वो है यहाँ बैलेंस।
हाँ,
भागा थोड़ी हूँ।
जो इस रोपवे से घूम गया और रोपवे में नहीं भी जाएंगे कोई दिक्कत नहीं।
और ये रोड कौन सी है जो ये ऐसे जा रही है?
ये hydro electric power 400 megawatt JP का है सर, जयप्रकाश का।
नहीं, ये रोड तो जिगजैग।
हाँ, उसकी अपनी पर्सनल रोड है सर,
वीडियो बना। अच्छा।
वो सामने वाली रोड कहाँ जा रही है?
वो उनका अपना पर्सनल रोड है। ऊपर एक टनल बना रखी है उन्होंने, गैस वगैरह जो निकलती है ना पहाड़ के अंदर बंद, तो उससे वो अपने लिए वो पर्सनल रोड बना रखी है उन्होंने, वो साफ सफाई करने के लिए।
हाँ हाँ। अच्छा, किसकी मतलब ये गवर्नमेंट?
नहीं नहीं, प्राइवेट है जेपी जयप्रकाश इंडस्ट्रीज।
अच्छा जी।
लेकिन जितना सुंदर यहाँ से दिख रहा है जिग जैग, उतना वहां से थोड़ा ऐसा लगता है कि सांप चल रहा हो।
बना लो, वीडियो बना लो। यहाँ देखो यहाँ।
देखो, ये हमारा स्की रिजॉर्ट औली है, जीएमएन टूरिज्म डिपार्टमेंट।
अच्छा ये है वहाँ कहाँ पे?
जो 7 डेज 14 डेज के जो कोर्स होते हैं ना, जितने ट्रेनिंग, उनको सब यही रोकते हैं।
हाँ उस समय से एक जो निकाल दी होगी ना। अच्छा हाँ, ये
ये है वो स्की रिजॉर्ट औली। ये गए वो नाइट स्टे वाले।
अच्छा।
ये देखो मिड पॉइंट, देखो पाइन ट्रीज। इसके बाद आपको दिखाएंगे ओक ट्रीज। ओक के बाद टावर नंबर 3 और 1 के बीच में एप्पल ऑर्चर्ड के गार्डन। आपके यहाँ भी होता होगा। ये ओक ट्रीज है।
ये ब्रास के भी है ना?
ये क्या ब्रास के भी होते हैं?
ब्रास के। ये वाले।
नहीं नहीं, ये नहीं, ब्रास के उस तरफ होते हैं, रोडोडेंड्रन।
इसके लोअर टर्मिनल की समुद्र तल से ऊंचाई 1906.03 मीटर है और अपर टर्मिनल की 3016.03 मीटर है। इस तरह से रोपवे आपको चंद मिनटों में 1110 मीटर यानी 1 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर पहुंचा देती है। इस तरह यह एशिया की दूसरी सबसे ऊंची और लंबी रोपवे है। पहले नंबर पर भी हमारे देश की ही गुलमर्ग रोपवे है। इसकी औसत स्पीड 3 मीटर या 3 मीटर प्रति सेकंड है।
इसे पूरा रास्ता तय करने में लगभग 22 मिनट का समय लगता है। सामान्यतः cable car हर 25 मिनट बाद चलाई जाती है। एक बार चलने पर एक कार ऊपर जाती है तो दूसरी नीचे उतरती है। इस तरह गर्मियों में इसके दिन भर में 26 चक्कर या 26 चक्कर पूरे किए जाते हैं। इनमें से शाम के अंतिम 3 चक्कर उनके लिए हैं जो औली में ही नाइट स्टे करते हैं। इसका उद्घाटन 20 जुलाई 1983 को तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा किया गया था।
अब यहाँ से देख लीजिए तो पूरा जोशीमठ दिखाई देता है।
तो जोशीमठ का मंदिर किधर है भैया?
देखिए आपको दिखाएंगे, आप येलो रंग का पहले तो टेम्पल देख लीजिए, आदि गुरु शंकराचार्य का मठ।
हाँ, वो हाँ।
हाँ, उसके नीचे 3-4 पेड़ है ना, वही वो आदि गुरु शंकराचार्य की गुफा है वहाँ।
हाँ। अच्छा,
फिर नरसिंह मंदिर टेम्पल भी दिखाएंगे आपको यहाँ से।
इसे बिजली से चलाया जाता है, परंतु बिजली बंद होने पर डीजल जनरेटर की भी व्यवस्था है।
वही है जोशीमठ।
मौसम खराब होने का पता लगाने के लिए स्टॉर्म वार्निंग डिवाइस भी लगाए हुए हैं। इसके अलावा कार में रिमोट कंट्रोल, हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक ब्रेक भी हैं। हर राइड में एक ऑपरेटर आपके साथ रहता है जो वॉकी टॉकी से कंट्रोल रूम में संपर्क करता रहता है। इमरजेंसी की स्थिति में यात्रियों को बाहर निकालने के लिए cable car की छत पर एक निकास मार्ग भी दिया गया है। इस रोपवे का सिस्टम डिज़ाइन ऑस्ट्रिया की वोइस्ट अल्पाइन कंपनी ने किया है।
डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओढ़ के ओढ़नी वादियां, गीत सुनाए मीठे मीठे मेरे उत्तराखंड में।
रोपवे का उपयोग कर जब आप ऊपर पहुंचते हैं तो आपको बहुत से सुरम्य दृश्य देखने को मिलते हैं। यहीं से कई फेमस ट्रैक्स का रास्ता भी जाता है। अपर टर्मिनल पर एक रेस्टोरेंट भी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। और आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। आगे जो वीडियोस लेकर आऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।
और video को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद या thank you.